जब कोई व्यापारी लगातार व्यापार में बना रहना चाहता है तो उसकी पॉजिटिव थॉट होती है कि भाई कहीं ना कहीं सेल तो आएगी, जिसकी वजह से वो आगे प्रयास करता रहता है और धीरे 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 उसे पता ही नहीं चलता कि कब उसका रिजर्व खत्म होने लग जाता है। एहसास तो होता है पर लगता है कि अब हालात सुधरेंगे। कभी ऐसा लगता है कि इकोनॉमी बिल्कुल खत्म हो जाएगी, सब जीरो हो जाएगा, नहीं ना, हमेशा लगता है सुधार आएगा और वो री इन्वेस्ट करता जाता है, करता जाता है, करता जाता है। और उसके बावजूद भी जब सेल नहीं आती तो धीरे धीरे खर्चे भी कम करता है। जब खर्चे कम करता है, नंबर ऑफ एम्प्लॉय कम करता है, तो धीरे धीरे उसका प्रभाव हर चीज पर आता है और हर व्यक्ति प्रभावित होता है। इसीलिए मंदी आ जाती है। अब मंदी जब आती है तो मंदी आने का दूसरा सबसे बड़ा जो प्रभाव होता है वो ये होता है कि कंपटीशन पैदा हो जाता है। आपको लगता है कि मेरी सेल घट गई तो मैं क्या करूं, सेल बढ़ाऊं, और सेल बढ़ाने के लिए तो जो आपका कॉम्पिटिटर है वो भी यही सोच रहा होगा। तो आप क्या करते हैं, आप प्राइस वॉर पर आते हैं। पहले ही आपकी सेल 100 से घट के 48 रह गई, अब जो आपका रेट था वो भी घट गया, तो उसमें सर्वाइव करना और मुश्किल हो गया, जिसकी वजह से मंदी की चपेट में आदमी घुसता ही चला जाता है। और कंपटीशन होने की वजह से जो कॉम्पिटिटर जितना ज्यादा स्ट्रांग होगा, जिसकी पास्ट में बाइंग कैपेसिटी ज्यादा होगी, जिसके पास रिजर्व ज्यादा होगा, जिसके पास लिक्विडिटी ज्यादा होगी, वो सर्वाइव कर लेगा और दूसरा कॉम्पिटिटर मार्केट से आउट हो जाएगा। और जैसे ही आउट होता है तब धीरे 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 करके कुछ निश लोग बच जाते हैं जो उस पूरी मार्केट को प्ले करते हैं। एक छोटी सी बात बताता हूं, व्यापार की ना एक ही स्थिति है, जैसे जैसे व्यापार बढ़ना शुरू होता है ना तो हमारे अंदर रिस्क लेने की क्षमता बढ़ जाती है। हम क्या करते हैं कि ज्यादा प्रोडक्शन करना शुरू करते हैं, ज्यादा सेल्स के लिए एग्जीक्यूटिव रखते हैं, ज्यादा मार्केटिंग करते हैं, ज्यादा प्रमोशन करते हैं, अपना स्टाफ इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप सब बढ़ाते हैं। एक व्यक्ति के साथ ऐसे ही हुआ, धीरे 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 उसने व्यापार को बढ़ाना शुरू किया। और व्यापार का एक ही नियम है, जब प्रॉफिट ज्यादा अच्छा होता है ना तो बहुत सारे लोग उस व्यापार में निवेश करने आ जाते हैं कि we are interested to invest your own business. चाहे हमसे पैसे ले लो, चाहे लोन ले लो, चाहे हमें पार्टनर बना लो, चाहे इक्विटी दे दो, चाहे हमें साथ में जोड़ लो, चाहे हमें एक यूनिट और करवा दो। आते हैं ना लोग, धीरे धीरे करके लोग आना शुरू हो जाते हैं। और एक बिजनेसमैन के साथ यही हुआ, धीरे धीरे बिजनेस का आकार बढ़ता गया तो रिस्क लेने की क्षमता बढ़ती गई और रिस्क लेता गया और पैसा लेता गया। अचानक इकोनॉमी में रिसेशन आ गया और वो रिसेशन इतना भयंकर आया कि वो बिजनेस को सर्वाइव नहीं कर पा रहा था। और जब कोई बिजनेस को सर्वाइव नहीं कर पाता तो सबसे पहले कौन छोड़ के जाता है पता है? जिसने पैसा इन्वेस्ट किया था, क्योंकि वो सोचता है ये पैसा यहां से निकालो कहीं और डालो। शेयर मार्केट में लोग क्यों हार जाते हैं? क्योंकि सबसे पहले जैसी रेट घटते हैं सबसे पहले शेयर बेचना शुरू कर देते हैं। जो जितने समय पर शेयर मार्केट में बने रह सकता है वो उतने समय तक आगे सर्वाइव करके प्रॉफिट बना सकता है। तो कहने का मतलब एक व्यापारी तेजी से आगे बढ़ने लगा, लोग इन्वेस्ट करने लगे, व्यापार का आकार बढ़ने लगा, अचानक इकोनॉमी में रिसेशन आ गया। और जैसे ही रिसेशन आया उसका व्यापार धीरे धीरे घटना शुरू हुआ, लोगों ने जब पैसा निकालना शुरू किया तो व्यापार बंद होने की स्थिति में आ गया। और जब व्यापार बंद होने की स्थिति में आता है तो या तो आपको नए लोग लोन नहीं देते, और अगर लोन नहीं होता और रिजर्व भी नहीं होता तो कहीं ना कहीं व्यापार कोलैप्स कर जाता है बिल्कुल।
मुझे नहीं पता रियल लाइफ में आपने किसी ने नीलामी देखी है, लेकिन मूवीज में जरूर देखी होगी, राजेश खन्ना की मूवी में जिसका सब कुछ बिक जाता है। तो उस व्यक्ति के साथ ऐसा ही हुआ, उसकी सारी मशीन, इक्विपमेंट्स, टूल्स, फैक्ट्री, गाड़ी, बंगलो, कोठी सब बिक गया। तो ला-, सबसे लास्ट में बचता है कबाड़ा। और कबाड़ को देखने के बाद ना जो नीलाम करता है उसने एक व्यंग कसा। ऐसे ही प्रांगण में बैठे हुए थे सारे लोग, और एक नियम समझ लीजिए, बढ़ते, बढ़ते हुए व्यापार में सबसे ज्यादा पैसा लगाने वाले लोग जो इन्वेस्टर होते हैं, उसी व्यापार की नीलामी में सबसे ज्यादा बायर भी वही लोग होते हैं। ये कड़वा सच है। उसी की इंडस्ट्री के लोग, उसी के कॉम्पिटिटर उसको खरीदने के लिए तैयार होते हैं। आप कोई भी मशीन बेचेंगे ना, मैं नीलामी की बात नहीं कर रहा, मान लो आपको कोई मशीन बेचनी है, कौन खरीदेगा? उसी इंडस्ट्री के लोग खरीदेंगे। वो इंतजार कर रहे होंगे कि इस फैक्ट्री बंद हो और उसका सामान हम खरीद लें। गाड़ी कौन खरीदेगा? गाड़ी से संबंधित व्यापार कर रहा होगा। तो वही लोग जो आपके बढ़ने में आपके साथ हैं, वही लोग डूबते समय पर आपसे पैसा निकालने के लिए तैयार हैं। और उस व्यापारी के साथ ऐसा ही हुआ। नीलामकर्ता ने साइड में रखे हुए सितार को देखा और कहा कि कबाड़ा सा हो रहा था, बिल्कुल गंदा संदा सा, और तार ऐसे ढीले वीले थे कि कोई सितार को खरीदेगा। नीलामी का एक नियम होता है, क्या? नीलामी में बोली बढ़ती है। जैसे गाड़ी अगर बेच रहे हैं 1 लाख, किसी ने कहा 1,20,000, किसी ने कहा 2 लाख, किसी ने 2.5 लाख, किसी ने कहा 3 लाख, 3 लाख एक, 3 लाख दो, 3 लाख तीन, बेच दी। तो नीलामकर्ता ने कहा कि क्या कोई व्यक्ति इस तार को 100 रुपए, 50 रुपए या 10 रुपए में खरीदेगा? अब नीलामकर्ता ने एक व्यंग कसा ना, बोली बढ़ती होती है, उसने कबाड़ की वैल्यू को भी डिग्रेड कर दिया। तो भीड़ में से एक आदमी ने हाथ खड़ा किया कि सर एक मिनट। वो व्यक्ति सामने से उठकर आया, जेब से एक रुमाल निकाला, सितार को अच्छे से रगड़ के साफ किया, सारे तारों को सेट किया और उसने सितार बजाना शुरू किया। 5 मिनट तक लगातार सितार बजाने के बाद जब सारे लोग उस सितार की धुन में मदहोश हो गए, इतना गजब का सितार, सितार बजाया उसने कि हर आदमी अंतर्मुग्ध हो गया, आंखें बंद करके एकदम ऐसे हो गया कि वाह यार क्या सितार बजाया। और जब सारे लोग उसमें मदहोश हो गए तभी अचानक बंद करके चुपचाप रख के पीछे चला गया। नीलामकर्ता ने उसको कबाड़ के रूप में नापा था। नीलामकर्ता का चेहरा देखने वाला था। अब उसने फिर पूछा कि कोई इसकी कीमत लगाएगा? एक व्यक्ति ने कहा 5,000, किसी ने कहा 8,000, किसी ने कहा 10,000, एक ने कहा 50,000। नीलामकर्ता ने कहा 50,000 एक, 50,000 दो, 50,000 तीन। जो सितार दस हजार रुपए का, दस रुपए का ऑफर कर रहा था सितार नीलामकर्ता, वो सितार 50,000 का बिका। 50,000 रुपए लेने से पहले उस व्यक्ति ने फिर हाथ खड़ा किया और वो वापस वहीं आया। कह रहे मैंने अपनी जिंदगी में इतनी तरक्की की और इतने बड़े बड़े रिस्क लिए हैं जिसकी वजह से मैं व्यापार में इस स्तर पर आ गया। उसके बावजूद भी आप मेरी किसी भी चीज की कोई कीमत लगा लें, पर सितार मैंने व्यापार के लिए नहीं खरीदा था, ये अपनी हॉबी के लिए खरीदा था, जिससे मैं अपनी अंतरात्मा को खुश करने के लिए, मन बहलाने के लिए, अपने हॉबी के लिए, अपने टेस्ट के लिए मैं अपना समय व्यतीत करता था। मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा जब आया जब आपने इसकी वैल्यू कम कर दी। कोई फर्क नहीं पड़ता कि व्यापार की वास्तविक स्थिति क्या है, आपके अंदर जो हुनर, जो काबिलियत है, सही समय आते हुए और सही ट्रैक आते ही आप वापस उससे कई गुना बेहतर होंगे जिस स्तर पर आप आज हैं या वास्तविक स्थिति में आपका व्यापार है। इसीलिए जरूरी है पेशेंस को बनाए रखना, और यह मान के चलना है कि आपने जीवन में जितने भी साल काम किया है ना, उससे आपने बहुत बड़ा अनुभव ग्रैब किया है, लेकिन वो अनुभव कहीं ना कहीं थोड़ा सा आउटडेटेड हो गया है। ध्यान रखिएगा, व्यापार को सीखने के तीन ही तरीके हैं। या तो हम पेरेंट्स से सीखते हैं, कई लोगों का पैतृक व्यापार होता है, पिताजी ने सिखाया, दादाजी ने सिखाया पिताजी को, पिताजी ने बच्चे को और बच्चे ने शुरू कर दिया। हर व्यक्ति ने जिसने भी पैतृक व्यापार किया है उसने अपने पिताजी से सबसे बेस्ट फार्मूले सीखे हैं। यस और नो? आप अपने पापा से सीक्रेट पूछो तो वो सबसे बेस्ट बताएंगे या नहीं बताएंगे? तो हर व्यक्ति ने उस समय के सबसे बेस्ट फार्मूले सीखे, पर वो उस समय के थे। लेकिन उस समय के बेस्ट फार्मूले आज भी इंप्लीमेंट तो होते हैं, पर आज काम करने का तरीका बिल्कुल बदल गया है। पहले ना मैन्युफैक्चरर बेस्ड इंडस्ट्री थी, माल बनाने वाला माल बनाता था और वो माल बाजार में बिकता था। पहले पूछते नहीं थे कि आपको जरूरत क्या है, वही माल मास प्रोडक्शन, पुरानी इंडस्ट्री पुरानी फैक्ट्रीज देख लो, माल बनाए जा रहे हैं और सप्लाई किए जा रहे हैं। जब बाजार में माल पहुंचता है तो उसी में से खरीदते हैं। अब जो इंडस्ट्री है ना वो कंज्यूमर बेस्ड इंडस्ट्री है, ग्राहक डिसाइड करता है कि उसको क्या चाहिए, उसके हिसाब से मैन्युफैक्चरर प्रोटोटाइप बनाता है और प्रोडक्शन करता है। फाइन। और अब जो है ना वो व्यापार की शक्ति व्यापारी के हाथ में नहीं है, ग्राहक के हाथ में है। पहले व्यापारी मार्केट को डोमिनेट करता था, वो निकालता था रेट क्या होगा, उस हिसाब से माल बिकता था। जो लोग यहां सीनियर बैठे हैं उनको पता है कि वो पहले इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था और आज कंज्यूमर रेवोल्यूशन है, और आने वाले समय में डिजिटल रेवोल्यूशन और तेजी से बढ़ जाएगा। आज आप डिसाइड नहीं कर सकते कि ग्राहक क्या खरीदेगा, आज डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से उसको डिसाइड कराया जाता है कि वो क्या खरीदेगा।